हेलो अवरिवन कल की वीडियो में हमने सीखा था टिटनिस का इंजिक्शन हर चोट के लिए जरूरी होता है या टिटनिस का इंजिक्शन कब लग जाना चाहिए आज इस वीडियो में हम सीखेंगे कि अगर टिटनिस का इंजिक्शन लग जाता है एक बार किसी को तो दूसरी उसको इंजीक्शंन कव लग जाना चाहिए यानि कि आपको दूसरी बार लग वाना है और चोटे बच्चों में जो एक साल के बच्चे हैं ज़ो दो साल के बच्चे हैं उनमें भी स्क इंजिक्शन लगवाना जरूरी होता है अगर पहले वाला वीडियो आपने नहीं देखा है तो इसके लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे हुई है एक वर जरूर देखना बहुत ही इंफरमीटर वीडियो है आपके बहुत काम ये वीडियो आने वाला है अब हम बात क बात फिरसे अगर इंजिरी हो जाती है फिरसे अगर आपको कट लग जाता है तो क्या वास्तव में दो मैने बाद आपको इंजिक्शन लगवाना है जी नहीं बिल्कुल भी आपको इंजिक्शन लगवानी के जरूरत नहीं है या फिर यह डिपेंड करता है कि यह इंजिक् लग गया अब दो मेहेंदी के बाद जब चोट लगा तो क्या मुझे injection लगवाना चाहिए या नहीं लगवाना चाहिए इस प्रकार की चूट में आपको द्वारा से कि जो चीजें हैं वह ज्यादा उसमें आपके बूर्ड में जो कट लगाया वहां पर गई हुई है तो उसमें क्या होता रिस्क बढ़ जाता है और यह डॉक्टर भी तैय करते हैं कि वास्तव में आपको रिपीट इंजिक्शन लगवाने की जुरूत पड़ेगी या नहीं प बढ़ी है और चोट कहां पर लगी है चोट कैसे लगी है यह आपके डॉक्टर के द्वारा रेकमेंड भी किया जा सकता है तो ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि तीन महीने में आपको अंदर-अंदर आपको इंजिक्शन लगवा लेना चाहिए ऐसा कोई भी रिकमेंडिशन नह जलता है वैक्शिनिशन का उन बच्चों में आपको टिटनिस लगवानी ज़रूरत नहीं है क्यों क्योंकि वहाँ पर टीडेप बगएरा या डीपीटी बगएरा यह जो अधर इंजिक्शन लग रहे हैं जैसे बीसी जी बगएरा है जो ओरल पोलियो वाईरस है ओपीवी ह है तो मिन choose lettuce है काफ़ी सारे आपको वैक्षी लगते है तो इन में आपके stri sincerely लगते हैं करें लक्क वी इससी तो यहां पर आपको ध्यान रखना है अगर बच्चों में चैहाँ वो एक साल का हो बच चाल चाहे बच्चा आपका दो साल का हो चाहे बच्छ आपका तीन साल एग लगा है तो अगर के बात कि रहें तो मोश्ट कॉमन होता है qr 3 तक काम करता है अगर तीन मेने के अंसे अंदर अपको चोटी-बोटी चोट लगती है तो आपको एक्षिन लगवाने के जरूद नहीं है अगर कोई बड़ी चूट लगती है कोई ऐसी वूंड है कोई ऐसा ट्रोमा है जिसमें लगता है कि infection हो सकता है तो आपको डॉक्टर recommendant कर सकते हैं यह है आज का topic मेरे साब से यह topic आपका के लियर हो गया होगा अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और अपने दोस्तों के साथ ज्यादा श्यादा share कर देना जिससे और भी लोगों का भला हो सके और मेरी कल वाली वीडियो जरूर देख लेना जो जिसके लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी है बहुत ही इंफरमीटर वीडियो है उससे भी आपको बहुत को सीखने को मिलने वाला है कि सही समय कभ होता है टिपनिस का लगने के बाद में आपको कभ इंजिक्शन लग जाना चाहिए तो हम फिर मिलेंगे एक नए वीडिय में दपतकी लिए थैंकियो वाजिक्ट